सब्सक्राइब कीजिए मेस एस्पेशल को और दवाईए इस घंटे को ताकि दैनिक रासी फल की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके मेस रासी वालों का आज का रासी फल यानी की 25 अगस्त 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 25 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है सप्त में नक्षत्र है विसाखा पक्ष है सुकल पक्ष दिन है मंगल बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 55 मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है छे बज के 49 मिनट में आज के दिन काल है बारह घंटे 54 मिनट आठ सेकेंड का महिना है भाद्र पद आज के दिन सुभ समय शुरू होता है 11 बज के 56 मिनट एम से 12 बज के 48 मिनट पी एम तक आज के दिन असुभ काल सुरू होता है 8 बज के 30 मिनट एम से 9 बज के 22 मिनट एम तक रहु काल सुरू होता है 3 बज के 36 मिनट पी एम से 5 बज के 13 मिनट पी एम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुनें और आज माने का प्रयास करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से सुने ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या नहीं हो शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के धन संपती के बारे में दोस्तों पैसों के द्रिष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए बहुत जियादा बहतर और सांदार है आप में से जो भी लोग आज के दिन कहीं भी धन संपती का निबेश करना चाहते हैं तो निबेश के द्रिष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा वैसे अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो घर पडिवार के दृष्टी कौन से आपका शमय शामान ने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अगर अपने घर पडिवार में अपने पडिवारिक जीवन में आप कोई पडिवर्तन कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शात अवश्य देगा इसके बाद है आपका प्रेम शम्बंध है दोस्तों प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय शामानी रहेगा आज से पहले अगर आपने अपने प्रेमी या अपने प्रेमिका से कोई वादा किया था कोई प्रॉमिस किया था तो आज के दिन अपने वादे को आप पूरा करें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके प्रेम शंबंध के मामलों में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं होगा इसके बाद है आपका कामकाज बेपार बेवसाए तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानने तोर पे सही रहेगा आज से पहले अगर आपका कोई महत्वपुर्न काम किसी भी कारन से पूरा नहीं हुआ था तो आज के दिन अपने अधूरे काम को आप पूरा करने का पडियास करें यह आपके कामकाज के लिए बहुत ज्यादा आबस्यक और जरूरी है इसके बाद है आपका दामपत्ते जीवने दोस्तों दामपत्य जीवन के दृष्टी कौन से आपका शम है शामानने से थोरा सा नीचे है आज के दिन संभव है कि किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके जीवन साथी के साथ आपका बहस होगा और इस वजह से आपके दामपत्य जीवन के मामलों में आपको पड़े सानी का शामना करना पड़ेगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्य साली अंक, भाग्य साली रंग और उपाई क्या है दोस्तों उपाई बहुत ही ज्यादा सामानी है आज के दिन आप अपने घर पर अपने बेपार अस्थल पर या जहां कहीं भी आप रहते हो जहां पर आपका ज्यादा समय बीत्ता हो उस अस्थान पे आप मंगल यंत्र की अस्थापना करें और उसकी पूजा करें आपका शमय सांदर हो जाएगा दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग है क्रीम और सफेद आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है नो यानी की नाइन तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस